हेलो दोस्तों आज हम बनाने ज्ाए रहे हैं पालक और टमाटर की सबजी पालक बनाएंगे हम लेसून में मैंने दो टमाटर लिए हैं और एक जोड़ी पालक लिए है तो चलिए बनाना शुरू करते हैं कडाई में हमने तेर ले लिया है एक चमच इसमें डालेंगे कुटा हुआ लेसुन और हरी मिर्च अब लेसुन कोचे से ट्राय कर लेंगे तो लेसुन हमारा अच्छे से फ्राय हो चुका है इसमें डालेंगे पालक बुली बुली नमक डालेंगे इसमें आदी छोटी चंबके पर इनमक आलेंगे पालक में नमक थोड़ा ही डालेंगे पहले अब इसमें डाल देंगे टमाटर कटे हुए अब टमाटर जालकर इसे हम कवर कर देंगे और इसे लोग टू मीडियम फ्लेम पर हम इसे पांच्छ मिनट पकाएंगे जब तक हमारे टमाटर अच्छे से सॉप्ट अब 10 मिनट के बाद में आपको दिखाती हमें तो 10 मिनट हो चुके हैं दस मिनट के बाद इसे थोड़ा सा चला लिए इस तरह से, अभी आप देख सकते हैं, पालक काफी सारा पानी निकला है, टमाट्रों का भी पानी, तो इसे हम इसी तरह से वापस कवर कर देंगे, और वापस इसे पांच मिनट के लिए पकाएंगे, बीच-बीच में इसे तरह स से जब करके, वो ठोड़ा थोड़ा सा मैश करते रहें, तो इसमें मसाले एट करते देते हैं, हमने मसाले आज नहीं किये थे, आदी छोड चम्मच लाज मिस डाल रही हूं, क्योंकि हरी मिस भी डाले थे, मैंने तीन दनिया पौटर डाल रही हूं, एक चम्मच, थोड़ इ बस इसमें ज्यादा मसाले हम दूम नहीं डालते हैं, बस अब मसालों को भी मिश्ट करके, इसे वापस से हम एक बाद से कवर करेते हैं, वापस से लो टू मेडियम फ्लेम पर ही पकाते रहें, एकदम ब्लो ना करें, तो आएए देखें फ्रेंड्स, दस मिनेट और पक चुकि है हमारी पालक, अब देख सकते हैं, इसका आएल सेपरेट हो रहा है, एकदम रेडी हो चुकी है हमारी पालक, अब बनाने में भी आपने देखा, तमाट्र वाली पालक कितनी आसान है बनाना, थोड़ा सा नमक रेट किया था मैंने, क्योंकि पहले शुरू में नमक कम रेट किया था, तो इसे हम प्यास को बंद कर देते हैं, और पालक को करते हैं सर्व, तो देखिए फ्रेंट्स पालक को मैंने सर्व कर दिया है, आप देख सकते हैं कितनी बड़ी आ लग रही है, इसमें थोड़ा सा गरम मसाला आप चाहो तो एड़ कर सकते हो, पर हम लोग इसमें जाद गरम बसाले नहीं डालते हैं जादा तो इसी तरह से बनाईए टमाटर वाली पालक अगर रेसेपी बसंद आया तो प्लीज लाइक करिए शेर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करते रहिए इसी तरह से हम मिलते रहें नहीं नहीं रेसेपी के साथ बाई फ्रेंड्स टे प्रिये प्रीज करिए